studyiq ias अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सबने देखा, कल चंद्रयान 3 के सक्सेस के बाद पूरा देश खुशी में डूब गया था और सेलिब्रेट कर रहा था। लेकिन उसी बीच एक बड़ी खबर आती है जियोपॉलिटिक्स से रिलेटेड। आपको पता है कि रशिया और यूक्रेन इस समय वॉर में है और रशिया की एक प्राइवेट मिलिट्री आर्मी है जिसका नाम है वैगनर ग्रुप। उनके जो चीफ हैं, उनके जो बॉस हैं जिनका नाम है प्रिगोजिन, उनकी मृत्यु हो गई है प्लेन क्रैश में। अब आप में से कई लोग कह सकते हैं कि प्लेन क्रैश तो होते रहते हैं, कई बार हो जाता है, तो मृत्यु हो गई तो इसमें कौन सी बड़ी बात है। बड़ी बात यह है कि ये जो प्रिगोजिन आप देख रहे हो, इन्होंने ही यहां पर जो रशिया की सेना है पुतिन के खिलाफ यहां पर एक प्रकार से मार्च किया था और इसी की वजह से इसको जोड़कर देखा जा रहा है और बताया जा रहा है कि क्योंकि वो पुतिन के खिलाफ गए थे कुछ महीने पहले, इसी की वजह से कहीं ना कहीं रशिया ने साजिश के आधार पर उनको मरवा दिया होगा। ये आप देख सकते हो, Wagner boss Prigozhin who rebelled against Putin on board crash Russian plane. तो इसके बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, कहां पर यह क्रैश हुआ है, क्यों यहां पर जो कॉन्स्पिरेसी थियरी है वो बताई जा रही है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप यूपीएससी 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, कल से ही हमारा यूपीएससी का जो लाइव बैच है प्रीलिम से लेकर Interview तक का, वो लॉन्च किया गया है, जिसके अंदर pure English, pure Hindi, English, कोई भी अगर आप बैच लेना चाहते हो हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव। ये कोड इस्तेमाल करने से सबसे ज्यादा आपको डिस्काउंट मिलेगा। और अगर आप लॉन्ग टर्म बैच 2025 के लिए लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं। और इसके साथ साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, रशिया के अंदर आपको पता है कि रशिया और यूक्रेन का वॉर चल रहा है, तो रशिया की आर्मी तो यूक्रेन के खिलाफ लड़ ही रही है, लेकिन इस लड़ाई में रशिया का एक और साथ दिया जा रहा है आर्मी के द्वारा। ये एक मर्सनरी ग्रुप है, वैगनर ग्रुप बेसिकली, जिसको फाउंड किया गया था प्रिगोजिन के द्वारा ही 2014 में, ऐसा बताया जाता है। लेकिन रिसेंटली क्या हुआ था, अभी कुछ महीने पहले, मैं आपको इसके बारे में डिटेल से बताऊंगा। यहां पर जो प्रिगोजिन है वो पुतिन के ही खिलाफ चले गए थे, जो रशिया की आर्मी है उन्हीं के खिलाफ चले गए थे, और ऐसा बताया जा रहा था कि वो तख्ता पलट करने वाले हैं रशिया के अंदर। खैर, उसको यहां पर शांत कर दिया गया और ऐसा लग रहा था कि जो प्रिगोजिन है उनके ऊपर कभी भी हमला हो सकता है, क्योंकि आप समझो, अगर आप पुतिन के खिलाफ जाओगे तो अभी तक इतिहास यही कहता है कि जो भी पुतिन के खिलाफ गया है उसको कहीं ना कहीं मारा गया है, कहीं ना कहीं किसी एक्सीडेंट में किसी ना किसी तरह से दिखाकर कि उसका एक्सीडेंट में मृत्यु हुई है। तो यहां पर कल क्या हुआ है कि रशिया के अंदर एक प्लेन क्रैश हुआ और इस प्लेन क्रैश में लगभग 10 लोग जो हैं वो शामिल थे और बताया जा रहा है कि दसों की यहां पर मृत्यु हो गई है। वो मैं आपको आगे बताऊंगा इसके बारे में। लेकिन सबसे पहले तो यहां पर जो वैगनर ग्रुप है, जिनके चीफ हैं, जिनके बॉस हैं प्रिगोजिन, उनके बारे में जान लेते हैं कि ये वैगनर ग्रुप है क्या। देखो, इसका फुल फॉर्म, इसका पूरा नाम जो है वो कहा जाता है पीएमसी वैगनर। ये रशिया की पैरामिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन बताई जाती है। मतलब आप कह सकते हैं कि एक प्राइवेट मिलिट्री कंपनी है, मतलब कि एक ऐसी प्राइवेट कंपनी है जिसको आप पैसा दोगे तो वो आपके लिए काम करेगी, आपके लिए लड़ेगी। तो यहां पर जो रशिया है उनके लिए लड़ रही थी और यूक्रेन के अंदर काफी सारा कारनामा इन्होंने किया था। सबसे पहले बताया जाता है कि 2014 में इसको फाउंड हुआ था, ऑल्दो हो सकता है कि पहले से ये चलता आ रहा होगा, लेकिन 2014 में इसका नाम जो है वो सामने आया था। और 2014 वही साल है, आपको याद होगा कि ये क्रीमिया वो रशिया ने एनेक्स कर लिया था। और साथ ही साथ यहां पर आपको पता है कि यूक्रेन के ईस्टर्न पार्ट, पार्ट में जो प्रो रशियन ग्रुप रहते हैं उनको भी सपोर्ट किया जा रहा था वैगनर ग्रुप के द्वारा, ताकि यूक्रेन के ईस्टर्न पार्ट से इसको अलग किया जा सके। खैर 2014 में जैसा मैंने आपको बताया सबसे पहले इसका नाम सामने आता है और उस समय बोला जाता है कि करीब 5000 फाइटर्स इसके अंदर होंगे। लेकिन इस साल जनवरी के महीने में आप देखिए तो यूके के मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा बताया गया कि नहीं, इसके अंदर लगभग 50,000 फाइटर्स हैं जो रशिया के लिए काम कर रहे हैं, यूक्रेन के खिलाफ लड़, लड़ रहे हैं इसी वेस्ट ईस्टर्न वाले साइड में। और साथ ही साथ ये भी ध्यान रखना है आपको कि जो वैगनर ग्रुप है उसका प्रेजेंस आपको अफ्रीका के अंदर भी देखने को मिलेगा। खैर यहां पर एक और चीज मैं आपको बता दूं कि जो भी इस समय रशिया यूक्रेन के अंदर वॉर चल रहा है तो इसमें जो ईस्टर्न पार्ट है इसके अंदर जैसे बखमूत हो गया, उसको जीतने में मतलब कि रशिया के पास ये आने में वैगनर ग्रुप का काफी इंपॉर्टेंट रोल था। और इसका जो नाम भी है ना वैगनर ग्रुप, ये बेसिकली लाया गया from the nick name of its first commander Dmitry Utkin. इसका निकनेम था वैगनर, वहीं से इसका जो ग्रुप का नाम है वो वैगनर ग्रुप रख दिया गया था। लेकिन जब इसको फाउंड किया गया ना उसके बाद से आप देखोगे तो वैगनर ग्रुप बहुत ज्यादा ब्रूटैलिटी करता है, रूथलेसनेस है, मतलब कि जहां पर भी इसकी मिलिट्री जाती है वहां पर पूरा तबाही ये लोग मचा देते हैं। और इसी की वजह से वेस्टर्न कंट्रीज, यूएन एक्सपर्ट्स, इन्होंने काफी सारा एक्यूजेशन लगाया है वैगनर ग्रुप के अंदर कि ये ह्यूमन राइट्स को बहुत ज़्यादा अब्यूज करते हैं, चाहे हम अफ्रीका की बात करें, लीबिया की बात करें, माली की बात करें, और अब यहां पर यूक्रेन में ह्यूमन राइट्स का काफ़ी ज़्यादा अब्यूज किया जा रहा है। खैर ये तो हमने वैगनर ग्रुप के बारे में देख लिया, लेकिन क्या हुआ अभी रिसेंटली अगर आप देखोगे तो जून के महीने में, अभी बस दो महीने पहले की ही बात है, बताया ये जा रहा था कि जो वैगनर ग्रुप के चीफ हैं प्रिगोजिन, वो एक प्रकार से रशिया की जो मिलिट्री लीडरशिप है उसका तख्ता पलट करने में लग गए थे। कहने का मतलब यह है कि अगर आप देखोगे यहां पर यूक्रेन है, यूक्रेन के ईस्टर्न साइड में ये लोग रशिया के लिए लड़ रहे थे, यूक्रेन के खिलाफ लड़ रहे थे। लेकिन अचानक क्या होता है कि ये जो वैगनर ग्रुप है इनके द्वारा आरोप लगाया जाता है कि जो रशिया की आर्मी है वो इनका साथ नहीं दे रही है। मतलब ईस्टर्न साइड में यहां पर उनको बहुत सारे मिलिट्री इक्विपमेंट्स की आवश्यकता थी, वो रशिया ने सप्लाई नहीं किया है। तो एक प्रकार से जो प्रिगोजिन है वो लगातार आरोप लगा रहे थे रशिया के ऊपर कि यहां पर जो रशिया की मिलिट्री लीडरशिप है, जो रशिया के डिफेंस मिनिस्टर हैं, वो वैगनर ग्रुप का साथ नहीं दे रहे हैं और यहां पर जो भी सफलता मिलती है उसका सारा जो श्रेय है, जो बेनिफिट है, वो यहां पर रशिया की आर्मी ले जाती है। और इसी से नाराज होकर रशिया की डिफेंस मिनिस्ट्री को हटाने के लिए वैगनर ग्रुप क्या करने लग गया, जून के महीने में वो मॉस्को की तरफ बढ़ने लग गए। और रास्ते में जाते जाते यहां पर एक टाउन आता है, जगह आता है वो वोरोनेज, यहां पर ये लोग काफी सारा जो घेराव है वो लोग कर लेते हैं और बताया जाता है कि इसी तरह से वो मॉस्को पहुंचने वाले थे, मॉस्को जाने वाले थे। लेकिन उसके पहले ही अगर आप देखोगे तो जो रशिया की आर्मी है वो इनको रोक देती है। जो भी गवर्नमेंट एजेंसीज हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है रशिया के अंदर, मॉस्को के अंदर इंपॉर्टेंट, उनको सुरक्षित यहां पर रख लिया जाता है। तो देखिए यहां पर वैगनर ग्रुप के चीफ प्रिगोजिन ने एक बहुत बड़ा कदम लिया था, पुतिन के खिलाफ वो चले गए थे, जिसकी वजह से बताया जा रहा था कि पुतिन बहुत नाराज थे। खैर यहां पर एक और इंटरेस्टिंग चीज ये होता है कि प्रिगोजिन और पुतिन का समझौता हो जाता है एक प्रकार से, और यह समझौता कौन कराता है? बेलारूस के जो लीडर हैं अलेक्जेंडर लुकाशेंको। आपको पता ही होगा रशिया का पड़ोसी देश है बेलारूस, और ये बेलारूस में भी आपको पता है इसके जो राष्ट्रपति हैं लुकाशेंको, ये जो आप देख सकते हो, इनकी और पुतिन के बीच में काफी अच्छी मित्रता, मित्रता है, आप कह सकते हैं काफी अच्छे दोस्त हैं। तो ये दोनों हमेशा साथ रहते हैं, रशिया और बेलारूस। तो यहां पर क्या होता है कि एक डील फाइनलाइज किया जाता है जिसके तहत जो प्रिगोजिन है उनको भेज दिया जाता है बेलारूस के अंदर कि वो अब बेलारूस के अंदर रहेंगे और यहां पर जो पुतिन है वो कुछ भी नहीं करेंगे वैगनर ग्रुप को, मतलब कि जो भी कुछ हुआ वो पुतिन भूल जाएंगे और कुछ भी यहां पर उनको नहीं किया जाएगा। लेकिन ये इतना आसान नहीं है। इतिहास जैसा कि मैंने आपको बताया कि पहले हमेशा से यही देखा गया है कि अगर आप पुतिन के खिलाफ गए हो तो कहीं ना कहीं आपकी एक्सीडेंट, एक्सीडेंट में यहां पर मृत्यु होगी। और ये कयास लगाए जा रहे थे लंबे समय से कि क्या यहां पर जो प्रिगोजिन है वो बच पाएंगे, नहीं बच पाएंगे, क्या होगा। खैर यहां पर मैं अब बात करता हूं कि कल क्या हुआ है। कल ये जो प्लेन क्रैश हुआ है, ये प्लेन बताया जा रहा था कि मॉस्को से सेंट पीटर्सबर्ग जा रहा था। आपको पता है रशिया का अगर आप ईस्टर्न पार्ट देखोगे यहां पर आपको मिलेगा मॉस्को और ये है आपका सेंट पीटर्सबर्ग, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट सिटी हैं। तो यहां पर क्या है कि जो प्रिगोजिन है, जो वैगनर ग्रुप के चीफ हैं, उनका खुद का प्लेन है। वो जहां भी जाते हैं, अफ्रीका जाते हैं, जहां भी जाते हैं, वो उसी प्लेन से जाते हैं। और इस प्लेन का नाम भी आप देख सकते हो, एम्बरर प्लेन कहा जाता है। तो ये जो प्लेन से वो जाते हैं वो मॉस्को से कल जा रहे थे सेंट पीटर्सबर्ग, और बीच में ही यहां पर एक एरिया आ जा, आता है जिसका नाम है, ये रीजन आता है जिसका नाम है त्वेर रीजन। और यहीं पर बताया गया कि अचानक से जो, जो फ्लाइट है, जो प्लेन है, उसका कांटेक्ट लूज हो जाता है, सिग्नल लॉस्ट हो जाता है और आगे चलकर पता चलता है कि यहां पर वो क्रैश हो गया है। और आप देख सकते हो इस तरह का जो सीन है वो सामने आया था। यहां पर जो प्लेन के डेब्रीज वगैरह हैं वो हमें दिखाई दे देते हैं।
और इसके अंदर टोटल 10 लोग थे, जिसके अंदर तीन क्रू मेंबर्स थे। और बताया गया है कि अभी तक जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो आठ बॉडीज इसके अंदर रिकवर की गई हैं। तो इसके अंदर जो 10 लोग थे ना, उसमें यहां पर रशियन ऑफिशियल ने यह कहा है कि प्रिगोजिन का भी नाम था। लेकिन आपको समझना है यहां पर अभी भी कुछ चीजों को लेकर कंफ्यूजन है कि प्रिगोजिन का नाम तो था इसके अंदर, लेकिन क्या एक्चुअल में प्रिगोजिन इसके ऊपर चढ़े थे कि नहीं, क्या वो इस प्लेन में थे कि नहीं, ये अभी हंड्रेड परसेंट नहीं बोला गया है। लेकिन जहां तक मीडिया रिपोर्ट्स के आधार पर है यही कयास लगाए जा रहे हैं, क्योंकि उनका नाम था इसके अंदर, इसकी वजह से वो भी इसके अंदर होंगे और उनकी यहां पर मृत्यु हो गई होगी, ये बताया गया। लेकिन इसके साथ साथ कुछ कॉन्स्पिरेसीज भी हो सकती हैं। देखिए यहां पर जो एविएशन रेगुलेटर है रशिया की, उन्होंने कहा है कि हम इसको लेकर इन्वेस्टिगेशन जारी कर रहे हैं कि आखिरकार एग्जैक्टली हुआ क्या, ये प्लेन क्रैश क्यों हुआ है। लेकिन यहां पर मैं आपको एक बहुत बड़ी खबर यह भी बता दूं कि वैगनर ग्रुप का एक टेलीग्राम चैनल है ग्रे जोन, उसके अंदर उन्होंने यहां पर एक बात कही है और यह कहा है कि ये जो प्लेन क्रैश हुआ है वो अपने आप नहीं हुआ, ये बेसिकली रशिया की जो एंटी एयर डिफेंस सिस्टम होता है उसके थ्रू शॉट किया गया है। देखो कहने का मतलब ये कि ये प्लेन तो आपको पता ही है रशिया के अंदर क्रैश हुआ, तो रशिया ने जगह जगह पर यहाँ पर एयर डिफेंस सिस्टम अपना लगा रखा है कि अगर बाहर से कोई भी यहाँ पर ड्रोन आता है, फ्लाइट आता है, तो उसको यहाँ पर उड़ा दिया जाए। तो यहाँ पर ये प्लेन जब जा रहा था और इस रीजन में जब पहुंचा तो वैगनर ग्रुप का ये कहना है टेलीग्राम ग्रुप में कि यहाँ पर रशिया की जो एंटी जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो यहां पर इस प्लेन को शॉर्ट कर दिया। अब क्या ये जानबूझकर किया गया, क्या ये एक्चुअल में हुआ कि नहीं हुआ, या फिर ये जो प्लेन है अपने आप क्रैश हो गया, ये सारी चीजें इन्वेस्टिगेशन के बाद ही पता चलेंगी। लेकिन आप देख सकते हो यूएस की तरफ से भी बयान आया है, जो बाइडन इस समय छुट्टी मना रहे हैं नेवादा में, और वहां पर रिपोर्टर्स ने उनसे पूछा कि क्या आपको इसके बारे में पता है, क्या आप कहेंगे। तो देखिए उन्होंने कहा कि मुझे अभी तक इसके बारे में बहुत ज्यादा फैक्ट नहीं पता, लेकिन वो सरप्राइज नहीं है। उनका कहना था कि कुछ भी रशिया के अंदर पुतिन के कहे के बिना नहीं होता है, मतलब जो भी कुछ होता है रशिया में उसमें पुतिन का ही हाथ है। और यहां पर साफ-साफ दिख रहा था कि जिस तरीके से प्रिगोजिन पुतिन के खिलाफ गए थे दो महीने पहले, इसी की वजह से यहां पर उनको मार दिया गया है। तो देखते हैं आगे क्या होता है, बट एक बहुत बड़ी खबर थी, आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि बेलारूस के साथ कौन से देश का बॉर्डर शेयर नहीं होता? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, यूपीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।